ओम श्री परमात्मने नमः। आप सभी को संगीता सुनील का प्रेम, आदर, स्नेह और छोटों को विशेष दुलार और आशीष भरा हार्दिक अभिनंदन। आज बहुत दिनों बाद मैं आप सभी से मिल रही हूँ। उत्तराखंड में फूलदेई पर्व को बहुत ही उमंगों और उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। जगह जगह विभिन्न कार्यक्रम हो रहे हैं और मैंने सोचा क्यों ना मैं आपसे इस त्यौहार के, इस पर्व के बारे में आज थोड़ी सी चर्चा करूँ कि क्यों मनाया जाता है उत्तराखंड में ये फूलदेई पर्व और इसकी क्या कहानी है। मैं शॉर्ट में आपसे कहना चाहूँगी और मैं चाहूँगी कि आप इसे सुनकर आप महसूस करें और प्रकृति के प्रति आप भी थोड़ी सी आस्था रखिए और थोड़ा सा योगदान दीजिए इस प्रकृति को हरा भरा बनाने में। ये प्रकृति हरी भरी रहेगी तो पर्यावरण सुरक्षित रहेगा, हमारा जीवन सुरक्षित रहेगा, हम स्वस्थ रहेंगे। बस इतनी सी बात है। मानव का प्रकृति से चोली दामन जैसा साथ है, जन्म से नाता है प्रकृति के साथ। तभी तो कहते हैं कि किस जन्मभूमि में हमने जन्म लिया। तो मैं बताती हूँ आपसे, उत्तराखंड की वादियों में, पहाड़ों में एक फ्यूली नाम की कन्या हुई। फ्यूली कह लीजिए या फ्यूली कह लीजिए, शुद्ध शब्द है फूल। और हम थोड़ी नज़ाकत से उर्दू का टच देते हुए, उर्दू मुझे बहुत पसंद है, मुझे भी, तो हम बोलते हैं फूल, नीचे एक बिंदी लगा देते हैं, जबकि फूल मीन्स मूर्ख, लेकिन अक्सर हम फूल कहते हैं, फूल नहीं कहते। खैर, फ्यूली कहिए या फ्यूली कहिए, फ्यूली एक कन्या थी जिसे प्रकृति से बेहद प्रेम था। फ्यूली बहुत छोटी सी थी और उसने जब नन्हे नन्हे कदम लेकर जब चलना सीखा तो उसने फूलों के बीच रहना ज़्यादा पसंद किया। नन्हे नन्हे कदम धीरे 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 बढ़ते बढ़ते अपने घर की पगडंडियों को पार करते हुए कब नदी नाले पर्वतों में कहाँ कहाँ पहुँच जाती थी। दिन भर उसकी दिनचर्या ये थी कि झरनों में, नदियों में, नालों में, पर्वतों की श्रृंखलाओं में और कहाँ कहाँ जाकर वहाँ से बहुत सारे फूल तोड़ तोड़ कर लाना, घर को सजाना और तो और अपने पड़ोसियों के घरों को सजाना। <clears throat> क्षमा कीजिए। और टोकरी में फूलों को लाकर एक विशेष प्रकार की फूलों के पेड़ की लकड़ी से टोकरी बनाना, उसमें फूलों को लाना और वो भी फिर भेंट करना, ये उसका नित्य क्रम था, डेली का उसका एक हो गया था ये सिलसिला। और पशु पक्षियों से बातें करना, पक्षी भी बहुत चहचहाते थे फ्यूली को देखकर। और ये बात तो सच है, खैर मेरे पास जो मैं भी करूँगी आपको कुछ वीडियोस शेयर कि वो कैसे मेरे इतने पास से भी भागती नहीं हैं और वो वहीं बैठी रहती हैं। बहुत सी वीडियोस मैंने पहले भी शेयर की हैं। और पक्षी बहुत समझते हैं मनुष्य की भाषा को। और एक बार एक राजकुमार आया जंगल में, तो जब राजकुमार ने देखा कि एक ऐसी कन्या और दिनचर्या बहुत अच्छी लगी, बहुत ही आकृष्ट हो गए राजकुमार देखकर उनकी इन क्रियाकलापों को कि कैसी कन्या है, वन कन्या, फूलों से बातें करना, पक्षियों से बातें करना, और खूबसूरत भी बहुत थी और बड़ी सुकोमल और बहुत ही, ऐसा नहीं है कि अपने घर को सजाना, आसपास के घरों को भी सजाना। दोनों में परिचय हुआ, बातचीत होने लगी और लगाव हो गया और धीरे धीरे वो प्रेम में परिवर्तित हो गया और फिर दोनों ने विवाह कर लिया। अब फ्यूली चली गई राजमहल में। जब फ्यूली राजमहल में गई तो यहाँ पशु पक्षी पर्वत ये सब चीज़ें बहुत ही निर्जीव से हो गए और बेजान से। नदियों ने अपना जो प्रवाह था वो बहुत कम कर दिया, जल प्रवाह कम हो गया, फूल बहुत मुरझाने लगे, पेड़ वृक्ष सब मुरझाने लगे। उधर फ्यूली का भी मन राजमहल में नहीं लगा, क्योंकि चमक दमक की जो जिंदगी होती है वो और एक होती है एक ऐसी, जैसे मैंने एक बार अपनी एक वैजयंती माला की एक वीडियो में बताया था कि हीरे में क्यों नहीं इतनी शक्ति होती है और वैजयंती में क्यों है, क्योंकि वो साकार है, उसमें जीवन जीवंतता होती है। जीवन के साथ जब कोई चीज़ बनती है तो एक अलग ही अलौकिक होती है। वो पत्थरों में और महलों में वो अलौकिक नहीं कह सकते हम उसे, अलौकिक प्रकृति होती है। कभी भी देख लीजिए आप, तभी तो सब जाते हैं गर्मियों की छुट्टियां मनाने, क्यों जाते हैं पर्वतों पर। और पर जब फिर फ्यूली बीमार रहने लगी, अस्वस्थ हो गई, तो बहुत इलाज कराया गया, लेकिन परिणाम कुछ नहीं निकला। फ्यूली ने एक दिन राजकुमार से कहा कि आप मुझे जहाँ से लाए थे आप मुझे वहीं छोड़ आइए। लेकिन राजकुमार कहाँ मानने वाले थे, उन्होंने बहुत प्रयत्न करे कि किसी तरह ठीक हो जाए, लेकिन नहीं। अंततः एक दिन प्राण त्याग दिए फ्यूली ने और वादा किया कि जहाँ से आप मुझे लाए थे वहीं मेरा अंतिम संस्कार कीजिएगा।
अंततः फ्यूली का उन्हीं उत्तराखंड की वादियों में अंतिम संस्कार किया गया और जहां अंतिम संस्कार किया था वहीं पर एक पौधा उगा और वो एक फूल का वृक्ष बन गया। तभी से फूलदेई पर्व को मनाया जाता है बहुत धूमधाम से उत्तराखंड की वादियों में। मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये छोटी सी कहानी ज़रूर आपके दिल को छू गई होगी और आप भी इस धरा के प्रति, प्रकृति के प्रति अपने को समर्पित करने की कोशिश करेंगे। और एक आपसे मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं आपसे हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ कि मैंने आपके इतने प्यार से लिखे हुए कमेंट्स के जवाब नहीं दे पाई हूँ समय से, और मुझे विश्वास है कि आप मुझे क्षमा करेंगे इस बात के लिए और अपने कमेंट्स द्वारा मुझे बताएंगे कि आपको ये कहानी कैसी लगी। फिर मिलूंगी किसी नए विषय के साथ, नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद।